हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज हम बात करेंगे shin bone pain के बारे में, जिसको शिन स्प्लिंट के नाम से भी जाना जाता है। हम जानेंगे कि shin bone pain क्या है, ये कैसे होता है, इसके symptoms क्या है और इसके treatment हम कैसे कर सकते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। इससे मेरे नए वीडियो आते ही सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लें कि shin bone pain है क्या। Shin pain हमारे फ्रंट लोअर लेग के नी से नीचे और एंकल से ठीक ऊपर होता है। इससे हमारे shin बोन, जिसको हम टीबिया नाम से जानते हैं, उसमें दर्द बना रहता है या फिर shin बोन के साइड के मसल्स में दर्द बना रहता है। Shin pain को shin splint नाम से भी जाना जाता है। चलिए अब जानते हैं ये कैसे होता है। Shin pain mostly leg के ओवर यूज़ के वजह से होता है। ये प्रॉब्लम तब भी देखने को मिल सकता है जब टीबिया और fibula पे स्ट्रेस फ्रैक्चर हो या फिर लोअर लेग के मसल या टिश्यूज़ में कोई प्रॉब्लम हो। Shin pain उन एथलीटों को होता है जो बहुत जल्दी अपने रनिंग इंटेंसिटी और माइलेज को बढ़ाते हैं, या उन एथलीटों को होता है जो हार्ड सरफेस में अपना रनिंग, जंपिंग या कोई अदर वर्कआउट करते हैं। अगर आपका फुट वॉक या रन करते टाइम ज़्यादा फ्लैट रहता है तो उसको ओवर प्रोनेशन के नाम से जाना जाता है। इस ओवर प्रोनेशन के वजह से shin pain होता है। Shin pain शूज़ के ख़राब कुशनिंग के वजह से भी हो सकता है। चलिए अब मैं आपको इसके symptoms बताता हूँ। Shin pain होने पर आपके लोअर लेग के फ्रंट साइड में नी से ठीक नीचे और एंकल से ठीक ऊपर दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। ये दर्द लोअर लेग के इंटीरियर साइड या एक्सटीरियर साइड दोनों में हो सकता है। पेन को आप तब फील करते हैं जब आप वॉक, रनिंग या जंपिंग या कोई भी एक्टिविटी करते हो तो shin बोन में पेन होना स्टार्ट हो जाता है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इससे कैसे बच सकते हैं। क्योंकि shin बोन लेग के ओवर यूज़ के वजह से होता है, इसलिए आप अपने एक्टिविटी को थोड़ा नॉर्मल कीजिए। आप उन्हीं शूज़ का यूज़ कीजिए जिसकी कुशनिंग अच्छी हो। आप अपनी एक्टिविटी जैसे रनिंग, जंपिंग, वॉकिंग को सॉफ्ट सरफेस पे कीजिए और ध्यान रहे कि एक्टिविटी में जाने से पहले बॉडी को पूरी तरीके से वार्म अप करके जाए। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। दर्द के कंडीशन पे आप आइसिंग कीजिए। आइसिंग को आप 20 से 30 मिनट हर 3 से 4 घंटे 2 से 3 दिन तक लगातार करते रहना है जब तक आपका दर्द थोड़ा कम ना हो जाए। दर्द के कंडीशन में आप एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट का भी यूज़ कर सकते हैं, पर ध्यान रहे आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट के बाद ही लें। ओवर प्रोनेशन के कंडीशन में आप आर्च सपोर्ट का यूज़ कर सकते हैं या फिर rehabilitation exercises ही एक ऐसा मात्र जरिया है जिसके द्वारा आप अपने स्पोर्ट्स में वापस जा सकते हैं। और वो कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे kneeling quad stretch से। इसमें आपको अपने राइट लेग को ग्राउंड से टच करते हुए kneeling पोजीशन में रहना है, जैसे वीडियो में दिखाया गया है। फिर आपको अपने हिप्स को फॉरवर्ड साइड स्लोली पुश करना है। थ्री सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड भी करना है। आपको इसके टेन रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है standing quad stretch.
इसमें आपको अपने राइट लेग पे स्टैंड रहते हुए अपने लेफ्ट लेग को बेंड करना है। ध्यान रहे इसमें आपको अपने फुट को अपने हिप्स के साथ टच रखना है। थ्री सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे लेग पे भी करना है। आपको इसके टेन रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है standing toe up hamstring stretch. इसमें आपको अपने लेफ्ट लेग को बेंड रखते हुए अपने राइट लेग को स्ट्रेट रखना है। ध्यान रहे आपके स्ट्रेट लेग हिल पर रहे और आपके हैंड्स आपके बैंड नी पर रहे। थ्री सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड पे भी करना है। आपको इसके एट रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है leaning heel back upper calf stretch. इसमें आपको वॉल से एक फीट के डिस्टेंस पे रहना है। आपको अपने राइट लेग को बेंड रखते हुए अपने लेफ्ट लेग को स्ट्रेट रखना है। ध्यान रहे आपके फिट ग्राउंड से टच और हैंड वॉल से टच हो। आपको एक चीज़ और भी ध्यान रखना है कि आपको अपने काफ को ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करना है, इससे Achilles टेंडन में प्रॉब्लम हो सकती है। फाइव सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड पे भी करना है। आपको इसके सिक्स रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है leaning heel back Achilles stretch. इसमें आपको वॉल से एक फीट के डिस्टेंस पे रहना है। ध्यान रहे आपके फिट ग्राउंड से टच और हैंड वॉल से टच हो। इसमें आपको अपने राइट लेग को फॉरवर्ड बेंड रखते हुए अपने लेफ्ट लेग को बैकवर्ड रखना है। फिर आपको अपने लेफ्ट नी को स्लोली फॉरवर्ड साइड बेंड करना है। फाइव सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड पे भी करना है। आपको इसके सिक्स रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है front cross over shin stretch. इसमें आपको अपने राइट लेग को लेफ्ट लेग के क्रॉस ले जाते हुए उसको अपने टोज पे रखना है, जैसे वीडियो में दिखाया गया है। फिर आपको अपने लेफ्ट नी को स्लोली फॉरवर्ड साइड बेंड करना है। इस पोजीशन को फाइव सेकंड तक होल्ड रखना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड पे भी करना है। आपको इसके सिक्स रिप्स बोथ साइड करना है। नेक्स्ट है sitting single leg hamstring stretch. इसमें आपको अपने लेफ्ट लेग को बेंड रखते हुए अपने राइट लेग को स्ट्रेट रखना है। फिर आपको अपने दोनों हैंड से अपने टोस को अपने बॉडी की ओर स्लोली स्ट्रेच करना है। फाइव सेकेंड होल्ड के बाद आपको नॉर्मल पोजीशन में आना है। अब इसी टाइप से आपको अपने दूसरे साइड पे भी करना है। आपको इसके सिक्स रिप्स बोथ साइड करना है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। I hope मेरे द्वारा दिया हुआ इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगा होगा। तो आप वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपको कोई कमेंट करना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट किसी इंटरेस्टिंग वीडियो पर। तब तक आप अपना ध्यान रखें और सेफ रहें।